Hello everyone, welcome to our YouTube channel Keep It Simple. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Hero MotoCorp की, जिन्होंने अपना नया EV brand Vida के नाम से launch किया है और इस ब्रांड के अंडर कंपनी अपना जो पहला Electric Scooter लाने वाली है वो 1 July को launch करेगी। तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या करंट प्राइस पे आपको Hero MotoCorp का शेयर लेना चाहिए या नहीं। और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कीजिए। तो सबसे पहले अगर बात की जाए लेटेस्ट डेवलपमेंट की, तो भारत के largest two wheeler manufacturer Hero MotoCorp ने आज अपने अपकमिंग जो electric vehicle brand है उसके लोगो का खुलासा किया है। इस लोगो का नाम Vida रखा गया है और कंपनी ने कुछ महीने पहले इसको ट्रेडमार्क भी कराया था। कंपनी ने आज अपने सोशल मीडिया हैंडल पे इसकी पहली झलक दिखाई है और आपने, आप देख सकते हैं कि इन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे ये वाला ट्वीट किया था जिसमें कि कंपनी के जो चेयरमैन और सीईओ हैं पवन मुंजाल, उनके साथ इस ब्रांड की क्या लुक होगी उसको इन्होंने अपने सोशल मीडिया हैंडल पे दिखाया है। और Vida जो है अपना जो पहला Electric Scooter इस नाम से ये launch करेंगे 1 July को और इसकी जो कस्टमर को डिलीवरी है वो 2022 के अंत में शुरू की जाएगी। और ये जो launch है electric vehicle का ये उस टाइम पे किया जाएगा जब डॉक्टर बृजमोहन लाल जो कि कंपनी के फाउंडर थे उनकी बर्थ एनिवर्सरी भी है। और इस ब्रांड को launch करने के अलावा कंपनी के जो चेयरमैन और सीईओ हैं पवन मुंजाल जी, उन्होंने एक हंड्रेड मिलियन डॉलर का ग्लोबल सस्टेनेबिलिटी फंड की भी अनाउंसमेंट की है और इस फंड को यूज किया जाएगा एक ग्लोबल पार्टनरशिप सेटअप करने में जो कि एनकरेज करेगी एंटरप्रेन्योर्स को ईएसजी सॉल्यूशंस के लिए, जिससे कि हमारे जो प्लेनेट को हेल्प करी जा सके। और अब अगर बात की जाए कि भाई इन्होंने अपने electric vehicle का जो ब्रांड है उसका नाम हीरो क्यों नहीं रखा, क्योंकि अपने जो भी 2-wheeler या मोटरसाइकिल लेकर आती है कंपनी वो तो हीरो के नाम से launch किए जाते हैं। तो उसका रीजन है कि हीरो जो ब्रांड है ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है electric vehicle सेगमेंट में। हीरो इलेक्ट्रिक आपने सुना होगा, वो Hero MotoCorp ग्रुप की कंपनी नहीं है, हालांकि वो इन्हीं के परिवार की कंपनी है, मुंजाल परिवार की, लेकिन ये इस ग्रुप से सेपरेट है। तो वो अपने जो Electric Scooter है उसको हीरो ब्रांड से launch करते हैं। Hero MotoCorp की एक लीगल बैटल भी चल रही है हीरो इलेक्ट्रिक के साथ हीरो ब्रांड को लेकर के कि भाई कौन ईवी के लिए हीरो ब्रांड यूज करेगा, बट ऑलरेडी हीरो इलेक्ट्रिक उस ब्रांड को यूज कर रहा है। तो इसलिए Hero MotoCorp काफी टाइम से अपने ईवी बिजनेस के लिए कोई नाम सोच रहे थे, तो फाइनली इन्होंने Vida पे फाइनलाइज किया है।
और अब अगर बात की जाए कि भाई इसका नाम वीदा ही क्यों रखा गया है, तो इसके जवाब में Hero MotoCorp के जो चेयरमैन है सी और सीईओ हैं पवन मुंजाल, उन्होंने एक स्टेटमेंट में बताया है कि वीदा का मतलब होता है लाइफ, और जो इस ब्रांड का सोल पर्पस है वो ये है कि ये वर्ल्ड में पॉजिटिव इम्पैक्ट क्रिएट करना चाहते हैं और मीनिंगफुल वेज में आगे बढ़ना चाहते हैं। तो उनके हिसाब से उन्होंने कहा है कि ये नाम उनका परफेक्ट है क्योंकि ये कुछ ऐसा बिल्ड कर रहे हैं जो कि आने वाली जनरेशन यूज करेगी, इनके बच्चे यूज करेंगे, तो उसकी वजह से इन्होंने ये नाम को फाइनलाइज किया है। और उन्होंने कहा है कि ये एक समथिंग स्पेशल की शुरुआत है। और उन्होंने साथ साथ में ये भी कहा कि अब से सत्रह वीक्स में यानी कि एक July को ये अपने वीदा प्लेटफॉर्म को अनवील करेंगे और उसके प्रोडक्ट और सर्विसेज को दुनिया के सामने लेके आएंगे जो दुनिया को एक बेटर प्लेस बनाएगी। और इन्होंने कहा है कि ये इस इनिशिएटिव को खुद लीड कर रहे हैं। इसके अलावा इससे पहले उम्मीद की जा रही थी कि Hero MotoCorp जो अपना electric vehicle है वो मार्च तक ले आएगी, यानी कि इस फाइनेंशियल ईयर में लेकर आएगी, लेकिन उसमें थोड़ा सा डिले लग रहा है, लगभग तीन महीने का डिले अभी तक लग रहा है कि इस स्कूटर के आने में होगा। और ये जो स्कूटर जब आएगा तो ये कम्पीट करेगा जैसे टीवीएस के आई क्यूब से, बजाज के चेतक से और Ola के एस वन से, इस तरह से अन्य स्कूटर्स जो electric vehicle segment में है उनके साथ ये कम्पीट करेगा। और जो इनका electric vehicle है वो इनकी चित्तूर जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है वहां से रोल आउट किया जाएगा। और इसका जो प्राइस है वो भी बताया जा रहा है कि बहुत ही अग्रेसिव रखा जाएगा ताकि जो इनके कॉम्पिटिटर हैं उसको ये कैचअप कर पाएं। और उम्मीद की जा रही है कि इस स्कूटर का जो प्राइस है हो सकता है एक लाख के अंडर आए, यानी कि एक लाख के नीचे नीचे आए। और Hero MotoCorp ने इससे पहले ताइवान ताइवान की जो कंपनी है गोगोरो, उसके साथ भी एक एग्रीमेंट किया था बैटरी स्वैपिंग टेक्नोलॉजी को लेकर के, और ये भी अगर अपने स्कूटर में लेकर के आते हैं तो काफी अच्छा होगा, गेम चेंजिंग हो सकता है। इसके अलावा कंपनी के काफी सारे प्लान हैं प्रीमियम प्रोडक्ट्स को लॉन्च करने के, जिसमें से कि एक है इनका बैटरी पावर्ड मोटरसाइकिल जिसके ऊपर ये काम कर रहे हैं। और अब अगर बात की जाए कि क्या करंट प्राइस पे हमें Hero MotoCorp का शेयर लेना चाहिए या नहीं, तो सबसे पहले अगर हम इसकी पास्ट परफॉर्मेंस देखें तो तीन साल में इन्होंने चौदह परसेंट की नेगेटिव रिटर्न दिया है, पिछले एक साल में लगभग थर्टी टू परसेंट की नेगेटिव रिटर्न है और पिछले एक वीक में भी इनका शेयर दस परसेंट के आसपास गिरा है। और उसका रीजन ये है कि रशिया यूक्रेन के क्राइसिस होने की वजह से कमोडिटी के प्राइसेस बढ़े हैं और इसका सीधा सीधा इम्पैक्ट इनकी इनके मार्जिन पे पड़ेगा, तो उस वजह से इनके शेयर में काफी ज्यादा गिरावट देखी जा रही है। इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि रशिया यूक्रेन की वजह से जो सेमीकंडक्टर का इशू था जो कि अब सॉर्ट आउट होने लगा था, उसमें दोबारा से डिले आ सकते हैं। तो इन सब वजह से सभी ऑटो सेक्टर के शेयर्स में दबाव देखा जा रहा है और Hero MotoCorp भी इससे अछूता नहीं है और इनके भी शेयर में काफी बड़ी गिरावट देखी गई है। हालांकि एट the same time ये काफी अच्छा डिविडेंड पे करती है कंपनी, इनकी चार परसेंट के आसपास की डिविडेंड यील्ड है और इस साल में इन्होंने नाइन्टी फाइव रुपीस का डिविडेंड पे किया है। तो अगर हम उसको ऐड करें तो भी इन्होंने काफी ज्यादा नेगेटिव परफॉर्मेंस दी है ओवरऑल तो। और अगर हम ब्रोकरेज हाउस रिपोर्ट्स को देखें तो उन्होंने 17 फरवरी को इसका सैंतीस सौ अड़तीस रुपए का टारगेट दिया था और टिकर टेप के प्रेडिक्टिव एनालिसिस को देखा जाए तो इसका एवरेज टारगेट प्राइस 3050 आता है, हायर साइड पे लगभग 3700 और लोअर साइड पे 2225। जो आज की क्लोजिंग हुई है वो 2311 पे हुई है। आज इनका शेयर 4% से ज्यादा गिरा है, तो उस हिसाब से ये अभी अपने लोएस्ट टारगेट प्राइस के आसपास अवेलेबल है, तो प्राइसिंग डेफिनेटली अट्रैक्टिव लगती है। और अगर इसके फंडामेंटल और पीयर्स एनालिसिस को देखा जाए तो एक मिड कैप कंपनी है, छियालीस हजार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। पी और पीबी काफी अट्रैक्टिव हो चुकी है क्योंकि पिछले एक साल में इनका शेयर 32% गिरा है। सिमिलरली बजाज ऑटो का भी शेयर 16% के आसपास गिरा है, उसकी वजह से उनकी भी जो पी और पीबी है वो काफी अट्रैक्टिव है इनके पीयर्स के मुकाबले में। रिटर्न ऑन इक्विटी काफी अच्छी है, ऑलमोस्ट उन्नीस परसेंट की। इसके अलावा प्रॉफिटेबल कंपनी है, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। तो फंडामेंटल के हिसाब से कंपनी का वैल्यूएशन काफी अच्छा है और बस इसमें क्योंकि कमोडिटी के प्राइसेस बढ़े हुए हैं, पीछे सेमीकंडक्टर का इशू था, ये थोड़ा सा ईवी launch करने में लेट चल रहे हैं, तो इन सभी वजहों से शेयर में प्रेशर देखा गया है, लेकिन इसकी प्राइसिंग मुझे काफी अट्रैक्टिव लगती है। तो मेरी पर्सनल ओपिनियन में आप करंट प्राइस पे या किसी भी करेक्शन पे इस शेयर को लॉन्ग टर्म विजन के साथ ले सकते हैं। शॉर्ट टर्म या मीडियम टर्म में थोड़ा सा ये आपकी पेशेंस टेस्ट कर सकता है क्योंकि कमोडिटी के प्राइसेस जब तक कूल डाउन नहीं होते इनके ऊपर प्रेशर रहेगा, लेकिन जैसे ही चीजें नॉर्मल होने लगती हैं तो ये एक वो शेयर हो सकता है जो कि बहुत तेजी से भाग सकता है, खास करके जब इसका इलेक्ट्रिक व्हीकल आएगा, क्योंकि वो एक गेम चेंजर हो सकता है कंपनी के लिए। हालांकि हमेशा की तरह वीडियो क्लोज करने से पहले मैं डिस्क्लेमर दूंगा कि जो भी व्यूज थे वो मेरे पर्सनल थे। अगर आप किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अपनी फर्दर रिसर्च कीजिए, उसके बाद अगर आपको वो ठीक लगता है तभी आप उसमें इन्वेस्ट कीजिए। Thanks so much for watching the video and God bless you all.